हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों, करंट अफेयर के TOP 100 रामबाण प्रश्न देखने वाले हैं। APRIL TO DECEMBER के TOP 100 QUESTIONS मैंने लिए हैं, जो 100% आपको आगामी जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं सब में ये प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे। ये करंट अफेयर का निचोड़ मैंने TOP 100 क्वेश्चन लिए हैं। इसी तरह के टॉप 1000 वन लाइनर क्वेश्चंस आपको प्ले स्टोर पर जाओगे, DENIL CLASSES की ऐप आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, वहां आपको मिल जाएंगे। करंट अफेयर के यहाँ आपको 1000 क्वेश्चंस मिलेंगे, जो आपके आईए का एग्जाम हो गया, जूनियर अकाउंटेंट हो गया, एलडीसी, संगणक, कृषि पर्यवेक्षक, सभी परीक्षाओं के लिए रामबाण रहने वाले हैं। 1000 क्वेश्चंस रहेंगे, वन लाइनर क्वेश्चंस रहेंगे। करंट अफेयर का आपको पता ही है, DENIL CLASSES दी बेस्ट, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं केवल वही करवाए जाते हैं। तो APRIL से लेकर DECEMBER तक आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में आपके क्वेश्चंस बनेंगे। ये सारे मैंने यहाँ पे कवर कर लिए, सारे क्वेश्चन ले लिए हैं। केवल 49 रुपीज़ में आपको ये कंप्लीट पीडीएफ फाइल मिल जाएगी DENIL CLASSES की ऐप पर। अब ये अवेलेबल है, वहाँ से आप ले सकते हो। ये जो TOP 100 क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं ये उसी 1000 क्वेश्चंस में हिस्से हैं, तो आपको इस TOP 100 क्वेश्चन से उनका भी लेवल पता लग जाएगा कि किस लेवल के वो क्वेश्चंस हैं। तो चलिए TOP 100 QUESTIONS हम दोस्तों देख लेते हैं, कवर कर लेते हैं। पहला प्रश्न है हमारे पास कि हाल ही में नसीराबाद सैन्य छावनी क्यों चर्चा में रही? नसीराबाद सैन्य छावनी चर्चा में रही, क्यों चर्चा में रही थी? तो हम बात करें, रक्षा मंत्रालय ने 62 सैन्य छावनियों को समाप्त कर दिया, जिसमें राजस्थान की एकमात्र सैन्य छावनी नसीराबाद सैन्य छावनी है, जिसे मिलिट्री स्टेशन में तब्दील किया गया है। ध्यान देना, नसीराबाद जो सेना छावनी है अब एग्जाम में पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट है, चर्चा में रही है, इसको समाप्त कर दिया गया है। अगला प्रश्न है हमारे पास कि 14 APRIL 2023 को भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया? तेलंगाना में राज्य में किया गया। कहाँ किया गया? तेलंगाना राज्य में किया गया। अगला कि हाल ही में नाटो का 31वां सदस्य देश कौन बना है? नाटो का 31वां सदस्य देश फिनलैंड बन गया है। कौन सा देश बन गया है? फिनलैंड बन गया है, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है हमारे पास कि हाल ही में धर्मगुरु दलाई लामा को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इन्हें किस वर्ष का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इन्हों, इनको उन्नीस सौ उनसठ का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। उन्नीस सौ उनसठ का क्यों मिला? क्योंकि यह पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ में प्रदान कर दिया गया था, लेकिन चीन की वजह से वे तिब्बत छोड़कर भारत आ गए थे। अब इनको यह पुरस्कार दिया गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता ही।
अगला है कि हाल ही में भारत का सबसे बड़ा हाईकोर्ट भवन कहाँ बनकर तैयार हुआ? हाईकोर्ट कहाँ बनकर तैयार हुआ था? झारखंड की राजधानी रांची में बनकर तैयार हुआ था। यह नई दिल्ली में स्थित सुप्रीम कोर्ट से भी तीन गुना बड़ा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 24 मई को इसका उद्घाटन किया था। अगला कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 मई 2023 को किसकी 140वीं जयंती के अवसर पर नए संसद भवन का उद्घाटन किया? किनकी के किया था? हम बात करेंगे विनायक दामोदर सावरकर के में किया था। विनायक दामोदर सावरकर, इसके हम कंप्लीट इसके बारे में बात करें, विनायक दामोदर सावरकर ये कंप्लीट नाम है इनका। और हम बात करें कुल खर्च नौ सौ इकहत्तर करोड़। और हम बात करें नए संसद भवन के उद्घाटन पर विशेष पिचहत्तर रुपए का सिक्का भी लॉन्च किया गया, ये भी ध्यान रखना, पिचहत्तर रुपए का सिक्का भी लॉन्च किया गया। अगला कि हाल ही में राजस्थान साहित्य अकादमी का मीरा पुरस्कार किसे दिया गया? मीरा पुरस्कार तो रति सक्सेना को कविता संग्रह हंसी एक प्रार्थना के लिए दिया गया। रति सक्सेना को कविता संग्रह हंसी एक प्रार्थना के लिए दिया गया। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि 30 मई को भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया? दामोदर मोजो को दिया गया। इस सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया? 30 मई को दिया गया। 30 मई को दिया गया। हाल ही में उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 में कहाँ आयोजित हुआ? G seven Canada, America, Britain, France, Germany, Japan, Italy ये देश आते हैं। तो उनचासवां जी सेवन कहाँ हुआ? हिरोशिमा जापान में हुआ। मोदी ने भी भाग लिया था, भारत के प्रधानमंत्री मोदी ने भी भाग लिया। और जापान के प्रधानमंत्री पूछे तो फूमियो किशिदा, कौन है? फूमियो किशिदा हैं। अगला है कि द गोल्डन ईयर्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? रस्किन बॉन्ड है। कौन है? रस्किन बॉन्ड है। अगला कि हाल ही में अट्ठाईस बार, अट्ठाईसवीं बार माउंट एवरेस्ट को फतेह कर विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? हम बात करें नेपाल के कामी रीता फारिया ने बनाया। नेपाल के कामी रीता फारिया ने 28वीं बार माउंट एवरेस्ट फतेह कर दी। अगला प्रश्न हम बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हाल ही में 1 मई को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाते हैं? 1 मई को मनाते हैं। 1 मई अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया गया। देखो 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस भी मनाया गया था, ये भी ध्यान रखना। और 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया था, जिसकी theme we need food not tobacco, we need food not tobacco.
अगला है कि Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills पुस्तक के लेखक कौन है? कस्तूरी रे हैं। कौन है? कस्तूरी रे हैं। Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina कौन है? कस्तूरी रे हैं। अच्छा, my life as a comrade इसके लेखक कौन है? के के शैलजा हैं। के के शैलजा हैं, ये भी ध्यान रखना। और made in India 75 years of business and enterprise Amitabh Kant हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया? अगला प्रश्न है कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया, तो बताना है कब मनाया गया। तो हम बात करेंगे 31 मई को मनाया गया और हमें भोजन की जरूरत है, तंबाकू की नहीं। आपको थीम भी ध्यान रखनी है। अगला है कि 5 जून 2023 को विश्व पर्यावरण दिवस की 50वीं वर्षगांठ का कार्यक्रम कहाँ आयोजित किया गया? कोटे डी आइवर में आयोजित किया गया। कोटे डी आइवर। थीम थी सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन के तहत बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन अभियान चलाया गया। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास है कि पीएम मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस पर कौन सी योजना की शुरुआत की है? अमृत धरोहर योजना और मिष्टी योजना। अमृत धरोहर योजना और मिष्टी योजना। मणिपुर हिंसा जांच के लिए केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में जांच गठन का आयोग किया? आपको बताना है किसकी अध्यक्षता में जांच गठन का आयोग हुआ, तो अजय लांबा की अध्यक्षता में हुआ था। अजय लांबा आपको ध्यान रखना है, अजय लांबा आपको ध्यान रखना है। अगला है कि 21 जून 2023 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? नौवां संस्करण था। ये कौन सा था? नौवां संस्करण था। और थीम है योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम। इस योगा दिवस पर मोदी ने संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में योग दिवस कार्यक्रम में भाग लिया था। आपको ध्यान देना है, भाग लेने गए थे। अगला है कि देश की पहली खान कहाँ स्थित है जहाँ फ्लोटिंग सोलर प्लांट लगाया गया है? ये कहाँ स्थित है जहाँ फ्लोटिंग सोलर प्लांट लगाया गया, आपको बताना है। तो हम बात करेंगे ये खान तो उदयपुर में स्थित है। उदयपुर इसका सही उत्तर, सही आंसर हो जाएगा। विश्व की सबसे ऊंची पंचमुखी बालाजी की प्रतिमा का शिलान्यास कहाँ किया गया? शिशवी गांव उदयपुर में किया गया। शिशवी गांव उदयपुर में किया गया। इंटरनेशनल टाइगर डे के अवसर पर कौन सा राज्य पुनः टाइगर स्टेट बन गया है? मध्य प्रदेश बन गया है। मध्य प्रदेश बन गया है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सात सौ पिचासी टाइगर हैं। पाँच सौ तिरसठ टाइगर के साथ कर्नाटक दूसरे स्थान पर मौजूद है।
अगला प्रश्न है हमारे पास कि हाल ही में चंद्रयान थ्री को किस रॉकेट से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया? L V M three M four से किया गया। और चंद्रयान थ्री को 14 जुलाई 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया। इसका लैंडिंग स्थान चंद्रमा का दक्षिण ध्रुव है। थीम की हम बात करें, science of the moon theme है। नॉर्थ चैनल को पार करने वाला दुनिया का सबसे कम उम्र का व्यक्ति कौन बन गया? अंशुमन झिंगरन। अंशुमन झिंगरन बन गए हैं। अगला है कि Vajpayee the ancient of the Hindu right 1924 से 1977 किसके द्वारा लिखी गई? ये अभिषेक चौधरी द्वारा लिखी गई। अभिषेक चौधरी आपको ध्यान रखना है। हाल ही में किस देश ने ब्रिक्स संगठन में शामिल होने के लिए आवेदन किया? किसने किया था? अल्जीरिया ने किया था। ब्रिक्स में सम्मिलित होने के लिए अल्जीरिया ने आवेदन किया था। 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? 2024 में कौन करेगा? ब्राजील करेगा। 2024 में ब्राजील, अभी भारत ने की, 2024 में ब्राजील करेगा। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का 19वां संस्करण होगा। 18वां संस्करण 2023 में भारत में हो चुका है। अगला है कि शंघाई सहयोग संगठन का नौवां स्थायी सदस्य कौन बन गया है? ईरान बन गया है। इसका ईरान बन गया है। इसरो का मिशन चंद्रयान थ्री चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर कब पहुंचा था? 23 अगस्त 2023 को पहुंचा था। 23 अगस्त 2023। यहां से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। चंद्रयान थ्री से लेकर लॉन्च 14 जुलाई 2023 को दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पर। Rocket L V M third M four. स्थल कौन सा है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा। पेलोड उनचालीस सौ किलो। चंद्रयान थ्री के उद्देश्य क्या हैं? उद्देश्य की हम बात कर लेते हैं। मिट्टी पत्थर खनिजों का अध्ययन, चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन, रोवर को चंद्रमा पर घूमते हुए प्रदर्शित करना, लैंडर विक्रम यह चांद तक रोवर को ले गया, रोवर समेत सत्रह सौ बावन किलोग्राम वजन आपको ध्यान रखना है। रोवर लैंडर से रोवर प्रज्ञान जो छह पहियों वाला रोबोट है घूमकर जानकारी प्रदान की। 23 अगस्त 2023 को शाम को छह बज के दो मिनट पर लैंडर विक्रम चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर उतरा। संदेश, भारत में मुकाम पर पहुंचा और आप भी, भारत में मुकाम पर पहुंचा और आप भी। 22 अगस्त 2023 को चेन्नई में खेले गए फाइनल में एशियाई हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? भारतीय हॉकी टीम ने जीता। किसने जीता है? ये तो भारतीय हॉकी टीम ने जीता है। फीफा महिला विश्व कप 2023 में खेले गए फीफा महिला विश्व कप 2023 पहली बार विजेता कौन बना? पहली बार स्पेन बन गया है विजेता। स्पेन की फुटबॉल टीम महिला टीम पहली बार विजेता इसमें बनी है। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया?
23 से 24 अगस्त 2023 को जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया। सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया तथा अन्य राष्ट्राध्यक्षों में शी जिनपिंग चीन, सिरिल रामाफोसा दक्षिण अफ्रीका, लूला डिसिल्वा ब्राजील तथा रूस के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। प्रधानमंत्री मोदी ने ब्रिक्स के 5 अक्षरों के मायने breaking barriers, revitalising economies, inspiring innovation, creating opportunities और शेपिंग द फ्यूचर के रूप में परिभाषित किया है। शिखर सम्मेलन में ग्लोबल साउथ विकासशील अर्थव्यवस्था के देशों का वर्ल्ड ऑर्डर में स्थान बनते देखा गया है। ब्रिक्स का विस्तार 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स में 6 नए देश शामिल होंगे। ये प्रश्न बनेगा एग्जाम में। 1 जनवरी 2024 में 6 नए देश भी शामिल होने जा रहे हैं। ठीक है, अब इसके सदस्य देशों की संख्या 11 हो जाएगी। ब्रिक्स का नया नाम और भुगतान की नई मुद्रा पर आगे कार्य किया जाएगा। ब्रिक्स से नाम भी इसका चेंज होगा। नए 6 देश कौन से बनेंगे? अर्जेंटीना बन जाएगा, मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। प्रधानमंत्री मोदी ने यहां शिखर बैठक से पूर्व BRICS business forum leaders dialogue को संबोधित किया। सोलहवां ब्रिक्स सम्मेलन रूस के कजान में आयोजित होगा। सोलहवां कहाँ होगा? रूस के कजान में आयोजित होगा। 21 अगस्त 2023 को चुनाव आयोग ने किसे अपना नया नेशनल आइकॉन चुना? सचिन तेंदुलकर को चुना। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, सचिन तेंदुलकर को चुना। अगला है कि हम बात करें राजस्थान का पहला खनन विश्वविद्यालय कहाँ खोला जाएगा? शिशवाली बारह में खोला जाएगा। ये शिशवाली बारह में खोला जाएगा। उनसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ फिल्म, हिंदी फिल्म की बात हो रही है, इसका पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? सरदार उधम सिंह को मिला। अजरबैजान बाकू में अगस्त 2023 में आयोजित हुई आईएसएसएफ वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत का दूसरा स्थान रहा। ध्यान रखना, भारत का दूसरा स्थान रहा। 1 अगस्त 2023 को प्रदेश का नया ग्यारहवां नगर निगम अलवर नगर निगम, कौन सा? अलवर नगर निगम, आपको ध्यान रखना है। अगला है कि यूनेस्को ने भारत में वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के लिए पहली बार किस शहर को चुना? ग्वालियर मध्य प्रदेश को चुना है। पहली बार ग्वालियर मध्य प्रदेश को चुना है, आपको ध्यान रखना है। चंद्रमा पर चंद्रमा थ्री के लैंडिंग स्थल को किस नाम से जाना जाएगा? शिव शक्ति बिंदु। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शिव शक्ति बिंदु। किस डाकघर को भारत के पहले डाकघर के रूप में जाना जाएगा? कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर के। कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर के, आपको ध्यान रखना है, कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर।
2023 में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पारंपरिक शिल्प कौशल को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को शुरू करने की घोषणा की? कौन सी योजना है? विश्वकर्मा योजना है। ये तो विश्वकर्मा योजना हो जाएगी। उनसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अल्लू अर्जुन, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अल्लू अर्जुन। और हम बात करें अन्य पुरस्कार किसको मिला? एक आलिया भट्ट को मिला, गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए मिला और कृति सेनन को मिमी के लिए पुरस्कार मिला। Best picture film Rocketry the Nambi effect, best निदेशक निखिल महाजन गोदावरी फिल्म के लिए, और बेस्ट पुरस्कार film providing wholesome entertainment R R R आपको ध्यान रखना है। एशियन हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता भारत ने जीता। किसने जीता? भारत ने जीता। चेन्नई में खेले गए फाइनल मैच में भारत ने मलेशिया को 4-3 से हराकर चौथी बार एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी का खिताब जीता है, आपको ध्यान रखना है। और आयोजन स्थल के बारे में हम बात करें, आयोजन स्थल कहाँ था? भारत में ये हुआ था। भारत का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य कौन सा बनेगा? Dholpur Karauli tiger reserve Rajasthan, Dholpur Karauli tiger reserve Rajasthan. पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में आयोजित हुआ। किस राज्य की नाथद्वारा पिछवाई पेंटिंग को भौगोलिक संकेतक टैग प्रदान किया गया? हमारे राजस्थान की, हमारे राजस्थान की। हाल ही में किसने हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसीजन पुस्तक लिखी? नीरजा चौधरी ने लिखी है। यह पुस्तक नीरजा चौधरी ने लिखी है। हाल ही में विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया गया? 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया। हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को मनाते हैं, नागासाकी दिवस हम 9 अगस्त को मनाते हैं। हाल ही में किस शहर को चौथी बार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर घोषित किया गया है? वियना को किया गया है। वियना, वियना ऑस्ट्रिया में जो आता है वियना। भारत व ऑस्ट्रेलिया के मध्य होने वाला मालाबार नौसैनिक अभ्यास का 27वां संस्करण कहाँ संपन्न हुआ? ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ, ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ। इसरो किस देश की स्पेस एजेंसी की सहायता से अपना अगला चांद मिशन पूरा करेगा? जापान की सहायता से करेगा ये, जापान की सहायता से। हाल ही में एसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार भारत कब तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? 2027 तक बन जाएगा। Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? वहीदा रहमान, वहीदा रहमान। सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा वहीदा रहमान को तिरपनवें Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। यह पुरस्कार इन्हें 2021 के लिए दिया गया है। रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बन गई है? जया वर्मा बन गई है, जया वर्मा बन गई है, जया वर्मा सिन्हा, आपको ध्यान रखना है। इसकी स्थापना, रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन, मुख्यालय नई दिल्ली। रेलवे मंत्री वर्तमान में कौन है? अश्विनी वैष्णव वर्तमान में रेलवे मंत्री है।
अगला है कि भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य कौन सा संघ बना है? अफ्रीकी संघ बना है, अफ्रीकी संघ बन गया है। अफ्रीकन यूनियन के स्थायी सदस्य बनने के बाद अब जी ट्वेंटी को जी ट्वेंटी वन के नाम से जाना जाएगा। विश्व की सबसे ऊंची नटराजन प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? भारत मंडपम न्यू दिल्ली में स्थापित की गई है, आपको ध्यान रखना है। भारत मंडप में नई दिल्ली में स्थापित की गई है, आपको ध्यान रखना है। अगला है तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? जकार्ता में हुआ। जकार्ता, जकार्ता कहाँ है? इंडोनेशिया में। जकार्ता, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता पहले थी, अब न्यू संतारा, अब न्यू संतारा राजधानी होगी। भारत के पहले सौर ऊर्जा शहर का उद्घाटन कहाँ हुआ? सांची, सांची मध्य प्रदेश में। सांची के, सांची के स्तूप कहाँ है? मध्य प्रदेश के विदिशा नगर में है। फिर प्रोजेक्ट नमन किसने शुरू किया? प्रोजेक्ट नमन की बात करें भारतीय सेना ने। भारतीय सेना ने पूर्व सैनिकों और शहीदों के परिजनों के कल्याण के लिए प्रोजेक्ट नमन शुरू किया है। प्रोजेक्ट नमन शुरू किया, आपको ध्यान रखना है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2023 कब मनाया गया? 8 सितंबर को मनाया गया, 8 सितंबर को। संयुक्त राष्ट्र महासभा की 78वीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? न्यूयॉर्क में हुई, न्यूयॉर्क में हुई। भारत के बाहर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहाँ बना है? न्यू जर्सी अमेरिका में बना है, न्यू जर्सी अमेरिका में बना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गणतंत्र दिवस परेड 2024 के लिए मुख्य अतिथि के रूप में किन्हें आमंत्रित किया? जो बाइडेन अमेरिका को। हालांकि जो बाइडेन नहीं आ पाएंगे, वो अपन आगे इस ही वीडियो में आगे देखेंगे। बाकी जो बाइडेन को किया, आपको ध्यान रखना। अब कौन से देश के आएंगे उसके बारे में बात करेंगे। भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल कौन सा बन गया? हम बात करें होयसला मंदिर कर्नाटक बन गया, होयसला मंदिर कर्नाटक, होयसला मंदिर कर्नाटक बन गया है। अगला प्रश्न है कि भारत का इकतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल कौन सा बना है? शांति निकेतन पश्चिम बंगाल बन गया है, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल किस नाम से पेश किया गया? नारी शक्ति वंदन अधिनियम, नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम से पेश किया गया। यह बिल लोकसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण प्रदान करने से संबंधित है। इसमें महिलाओं को लोकसभा और विधानसभाओं में 33% आरक्षण देने का प्रावधान है। अगला है कि पुराने संसद भवन का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? संविधान सदन। क्या हो गया है? संविधान सदन। 2023 में विश्व शांति पुरस्कार किसने जीता? नरगिस मोहम्मद हसन जई ने जीता है, नरगिस मोहम्मद हसन जई ने जीता है। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की छठी सभा कहाँ आयोजित की जाएगी? नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। ये सभा नई दिल्ली में होगी।
हाल ही में भारत ने किस वर्ष तक पहले भारतीय को पहला भारतीय चंद्रमा तक भेजने का लक्ष्य? 2040 तक, 2040 तक। हाल ही में तीन बाघ अभ्यारण्यों नामदफा, पक्के तथा कमलांग के लिए राज्य में विशेष बाघ सुरक्षा बल की स्थापना की है। यह अभ्यारण्य किस राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है। हाल ही में 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया, इसकी थीम बता दो। इसकी थीम है equality, freedom and justice for all, equality, freedom and justice for all. अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 किसको मिला? क्लोडिया गोल्डिन अमेरिका। किसको मिला है? क्लोडिया गोल्डिन अमेरिका को मिला है। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओबीसी दर्जे को मंजूरी दे दी है? झारखंड सरकार ने दे दी है, झारखंड ने दे दी है। नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? नरगिस मोहम्मदी, नरगिस मोहम्मदी। ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ उनकी लड़ाई और मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को बढ़ावा के लिए। अगला है कि भारतीय निर्वाचन आयोग ने अक्टूबर 2023 में किस अभिनेता को अपना राष्ट्रीय आइकन अक्टूबर 2023 में किसे बनाया? राजकुमार राव को बना दिया, राजकुमार राव। भारत ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में एक भारतीय केंद्र स्थापित करने का, अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में भारतीय केंद्र स्थापित कब तक हो जाएगा? 2035 तक हो जाएगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने चंद्रयान थ्री मिशन पर स्कूल, स्कूली छात्रों के लिए विकसित किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया? अपना चंद्रयान। कौन सा वेब पोर्टल? अपना चंद्रयान। किस देश की अदालत ने भारतीय नौसेना के आठ पूर्व कर्मियों को मौत की सजा सुनाई? कतर ने, कतर ने सुनाई है। और अभी हाल ही में जो डिसीजन आया है उसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनकी जो सजा है, मौत की सजा, उसको बचा लिया है इनको। अब इनको फांसी की सजा नहीं सुनाई जाएगी। किसी संस्थान की स्कूली पाठ्य पुस्तकों में इंडिया की जगह भारत शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा? एनसीईआरटी की में, एनसीईआरटी में इंडिया की जगह भारत का इस्तेमाल किया जाएगा। दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय कहाँ खुलेगा? दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश में खुलेगा। कहाँ खुलेगा? बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश में खुलेगा। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? कैटालिन कारिको हंगरी व ड्रू विस्मैन अमेरिका, इनको चिकित्सा के क्षेत्र में मिलेगा। भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन कहाँ हुआ? न्यू जर्सी अमेरिका में हो गया, न्यू जर्सी अमेरिका में हुआ है।
साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? जॉन फोसे, नॉर्वे। इन्हें यह पुरस्कार उनके अभिनव नाटकों और गद्य के लिए प्रदान किया जाएगा। इसरो भारत का दूसरा अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थापित करेगा? कुलशेखर पट्टिनम तमिलनाडु में। कुलशेखर पट्टिनम तमिलनाडु में स्थापित करेगा। हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का नया अध्यक्ष श्रीलंका, उपाध्यक्ष भारत। अध्यक्ष श्रीलंका, उपाध्यक्ष भारत। अगला है कि हम बात करें भारत के बाहर डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का उद्घाटन कहाँ किया गया? मेरीलैंड में किया गया। इस 19 फीट प्रतिमा मूर्तिकार राम सुतार ने इसको बनाया है। अक्टूबर 2023 में भारत और किस देश के बीच 40 साल बाद फिर से नौका सेवा शुरू हो गई? भारत और श्रीलंका के मध्य 40 साल बाद हो गई। वैश्विक भूख सूचकांक 2023 में भारत का स्थान एक सौ ग्यारहवां, एक सौ ग्यारहवां स्थान भारत का है। बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया? Paul Lynch, Ireland. Paul Lynch को यह पुरस्कार उनके उपन्यास प्रोफेट सॉन्ग के लिए मिला है। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बन गए हैं? हीरालाल सामरिया बन गए। Hiralal Samariya, Hiralal Samariya. Miss Universe 2023 का खिताब तो सेनिश पलासियोस ने जीत लिया। सेनिश पलासियोस मिस यूनिवर्स का टाइटल जीतने वाली निकारगुआ की पहली महिला बन गई है। निकारगुआ की पहली महिला बन गई है और यह बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स बनी है। Cambridge dictionary word of the year 2023 hallucinate, hallucinate है, हेलुसिनेट। यूनेस्को ने किस शहर को भारत का प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की है? कौन सा शहर है? कोझिकोड केरला है। कोझिकोड केरला। भारत युद्ध सॉरी संयुक्त युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार 2023 किन दो देशों के बीच हुआ? भारत व अमेरिका के मध्य। भारत व अमेरिका के मध्य। सुब्रत रॉय का निधन हो गया, यह कौन थे? Founder, founder of Sahara group. Sahara है, Sahara, Sahara, founder of Sahara group. Sahara group के जो फाउंडर थे सुब्रत रॉय, इनका निधन हो गया। पराली जलाने की समस्या से निजात दिलाने के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने नवंबर 2023 में धान की कौन सी नई किस्म विकसित की है? पूसा 2090। कौन सी किस्म है? पूसा 2090 है। हाल ही में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने किसे वर्ड ऑफ द ईयर नामित किया? रिज को किया है। रिज, रिज को वर्ड ऑफ द ईयर नामित किया है। हाल ही में जयपुर वैक्स म्यूजियम में किसकी मोम की प्रतिमा स्थापित की गई? डॉक्टर बी आर अंबेडकर की मोम की प्रतिमा स्थापित की गई है। फिर हाल ही में किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड दिया जाएगा? मोहम्मद शमी को दिया जाएगा, अर्जुन अवार्ड मिलेगा इन्हें। हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 में किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया?
चिराग शेट्टी तथा सात्विक साईराज को। चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज। भारत के गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में मुख्य अतिथि किस देश के राष्ट्रपति होंगे? कौन होंगे? फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो होंगे। देखना, अमेरिका के नहीं आ रहे, फ्रांस के राष्ट्रपति आ रहे हैं, जो बाइडेन नहीं आ रहे हैं। अब फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो आ रहे हैं। हाल ही में संसद ने 125 साल पुराने किस अधिनियम को बदलने के लिए विधेयक पारित किया? भारतीय डाकघर अधिनियम। भारतीय डाकघर अधिनियम। थोड़ा सा दो एक क्वेश्चन और भी देख लेते हैं अपन, कोई दिक्कत नहीं है। श्री करणपुर विधानसभा सीट पर चुनाव आयोग ने चुनाव करवाने की घोषणा की। कब की? 5 जनवरी को चुनाव होंगे। करणपुर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी श्री गुरमीत सिंह का निधन हो गया था। राजस्थान विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी जीत किसने हासिल की? दिया कुमारी ने कांग्रेस प्रत्याशी सीताराम अग्रवाल को इकहत्तर हजार तीन सौ अड़सठ वोटों से हराया। 18 नवंबर 2023 को जयपुर का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? दो सौ सत्तानवा स्थापना दिवस, दो सौ सत्तानवा, क्योंकि जयपुर की स्थापना तो 18 नवंबर 1727 को हुई थी, तो दो सौ सत्तानवा आपको ध्यान रखना है। तो ये करंट अफेयर के TOP 100 QUESTIONS हमने देख लिए। इसी तरह के क्वेश्चंस आपको चाहिए, प्ले स्टोर पे जाओ, DENIL CLASSES की आप ऐप डाउनलोड करो, DENIL CLASSES की ऐप में आपको ये क्वेश्चंस वहाँ पर मिल जाएंगे और केवल 49 रुपीज़ में आपको ये क्वेश्चंस मिल जाएंगे। केवल 49 रुपीज़ में आपको 1000 वन लाइनर क्वेश्चंस मिलेंगे, 1000, जो आपके आईए, जूनियर अकाउंटेंट, एलडीसी, संगणक, कृषि पर्यवेक्षक सभी परीक्षाओं के लिए रामबाण प्रश्न रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सीधे सीधे एग्जाम में छपने वाले वन लाइनर क्वेश्चन ही मैंने इसमें लिए हैं जो आपको सीधे एग्जाम में मिलेंगे। इसी तरह की क्लासेज के लिए आप वीडियो, आप DENIL CLASSES के जितने भी आप जैसे वीडियो देखते हैं, वीडियो शेयर किया करें, चैनल सब्सक्राइब करके आप जरूर रखें और DENIL CLASSES का टेलीग्राम भी चैनल ज्वाइन करें। धन्यवाद।